हेलो दोस्तों, मैं माला Manu ki sweet garden में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए कितना खूबसूरत गुलाब हमारे गार्डन में खिला हुआ है दोस्तों। और मैं बैगन देखिए हार्वेस्ट की हूँ। मैं तेरहवीं बार अपने प्लांट से बैगन हार्वेस्ट की हूँ। तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही शेयर करने वाली हूँ कि मैं बैगन का प्लांट कैसे लगाती हूँ और किस तरह से लगाने से हंड्रेड परसेंट बैगन का प्लांट लग जाता है। देखिए मैं नर्सरी गई थी परसों, बहुत सारे मुझे फ्लावरिंग प्लांट खरीदना था। मेरे गार्डन में अभी बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट नहीं है, तो मैं सोची कि कुछ प्लांट ला करके अपने पॉट में लगा दूंगी। बहुत ज़्यादा इस बार ठंड हुआ तो मेरे गार्डन में भी बहुत सारे प्लांट अभी नहीं है। बहुत ज़्यादा ठंड के कारण हमारे सभी प्लांट अभी डॉर्मेंसी में चले गए हैं, लेकिन मुझे नर्सरी में भी कोई बहुत हेल्दी प्लांट मुझे नहीं मिला, तो मैं वेजिटेबल का प्लांट लेना चाहिए, लेकिन वेजिटेबल के भी बहुत सारे प्लांट नहीं थे। बैगन का दस प्लांट मुझे मिला, मैं दस प्लांट बैगन का लेके आई। घर आते आते रात हो गया। देखिए हैंगिंग पॉट भी मैं ख़रीद करके लाई हूँ पाँच, बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। और मेरे वेजिटेबल गार्डन का हाल देखिए किस तरह से डोरमेंसी में है दोस्तों। जो सच्चाई है वही मैं आपको दिखा रही हूँ। हमारे सभी प्लांट ठीक है, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा ठंड होने के कारण इस तरह से प्लांट का हाल हो गया है दोस्तों। और जो प्लांट में थोड़ा सा भी मुझे फंगस वगैरह का अटैक दिखा तो मैं सभी प्लांट के लीव को अच्छी तरह से रिमूव करती हूँ, इसलिए आपको और भी ऐसा लग रहा होगा। देखिए सभी प्लांट ठीक है। साग में देखिए पालक का साग है, साग भी बहुत अच्छे से हुआ है। तो मेरे बैगन के जो एक साल पहले का प्लांट है उस प्लांट को मैं हटाऊंगी और बैगन इसी पॉट में मैं लगाऊंगी। देखिए गोभी का क्या हाल है, गोभी का भी प्लांट में अभी बहुत अच्छे से फल नहीं आया है दोस्तों, तो इसमें मुझे मिट्टी रखना है। देखिए बैगन लगा है और बहुत ज़्यादा बैगन नहीं लगा है, पाँच छः बैगन ही लगा हुआ है दोस्तों। और सभी में साग बहुत अच्छे से आ गया है दोस्तों अभी। और बहुत सारे हमारे पॉट ऐसे हैं जिसमें टमाटर के प्लांट सीड से खुद से हो गए हैं। बहुत टमाटर को प्लांट को मैं और भी पॉट में लगा हुआ है जिसे मैं हटा दी हूँ और कुछ पॉट में टमाटर का प्लांट भी लगाई हूँ। मिर्चा का प्लांट में देखिए मिर्चा लाल हो गया है और बहुत ज़्यादा ग्रीन मिर्चा भी है, बहुत तीखा मिर्चा है दोस्तों। तो मिर्चा भी मैं हार्वेस्ट की थी कुछ दिन पहले, अभी बहुत सारी मिर्चा इसमें भी लगा हुआ है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे गोभी का प्लांट किस तरह से अभी डल है, बहुत ज़्यादा ठंड के कारण ऐसा हुआ है। टमाटर का प्लांट देखिए कितना बड़ा हो गया है। तो इन सभी को मैं अब ठीक कर रही हूँ दोस्तों। गार्डन में बहुत सारे काम है जिसे अभी मुझे करना है और मैं कर भी रही हूँ दोस्तों। तो देखिए बहुत सारे पॉट में टमाटर का प्लांट लगा हुआ है, इसमें कुछ पॉट खाली है, उसी में मैं बैगन का प्लांट लगाऊंगी। और देखिए ये प्लांट बहुत पुराना है, एक साल पुराना है, तो इसी पॉट में मैं इस प्लांट को हटा करके बैगन का प्लांट लगाऊंगी। तो बहुत सारे हमारे बैगन के ऐसे प्लांट है जो एक साल पुराना है, तेरहवीं बार मैं हार्वेस्ट कर चुकी हूँ उससे, तो अब कितना ज़्यादा उससे बैगन होगा, इसलिए अब मैं नया प्लांट उसमें लगाऊंगी। और तीन महीने पहले मैं बैगन का प्लांट लगाई थी पॉट में, वो प्लांट सभी अभी बहुत छोटा और नया भी है, उसमें फल भी आने लग गया है। तो उन सभी प्लांट को मैं रखूँगी और जो हमारा पुराना है, एक साल पुराना प्लांट हो गया है तो मैं उन सभी प्लांट को हटा करके उसी पॉट में मैं नया प्लांट लगाऊँगी दोस्तों। साग देखिए कितना अच्छा से हुआ है और सरसों का साग है दोस्तों। तो मैं नर्सरी से बैंगन का प्लांट खरीद करके लाई, उस दिन रात हो गया, फिर कल होके सोची प्लांट को रिपोर्ट करूँगी तो ऑफिस में लेट हो गई। तो ऑफिस जाने से पहले मैं पॉट में मिट्टी की गुड़ाई करके और सभी प्लांट को इसमें लगा दी थी। तो आज मैं सभी को रिपोर्ट करी हूँ और हमारा सभी प्लांट बहुत अच्छा है दोस्तों। तो देखिए मिट्टी रेडी कर ली हूँ, इसमें साफ फंगिसाइड मैं मिला करके अच्छी तरह से मिट्टी को मिक्स कर ली हूँ। और देखिए जिस पॉट में मैं तीन महीने पहले प्लांट लगाई थी बैगन का, उसमें मिट्टी थोड़ा कम हो गया था, तो मैं सभी में मिट्टी डाल रही हूँ। रूट अभी दिखने लगा है दोस्तों, प्लांट हमारा बड़ा हो गया है और मिट्टी की उस समय मुझे कमी थी, तो अब मेरे पास मिट्टी बहुत ज़्यादा है। मैं मिट्टी मंगाई हूँ और लकड़ी का भूसी भी बहुत अच्छी तरह से डिकम्पोस्ट हो गया है। तो मैं इन सभी को मिक्स करके और मिट्टी बनाई हूँ। मिट्टी भी हमारा बहुत अच्छा रहता है दोस्तों। तो देखिए सभी में मिट्टी डाल दी हूँ और ये थरिया का साग है, तो साग भी अच्छी तरह से पक गया है इसका सीड। तो मैं सीड को पॉट में ही डाल दी हूँ, तो बहुत सारा साग भी हो जाएगा। और इसका सीड बहुत छोटा होता है, हर बार मैं इस तरह से डाल देती हूँ पॉट में, तो बहुत सारे साग हमारे साल भर खुद से होते रहते हैं। तो साग लगाना बहुत ही आसान है। इस तरह से मुझे जिस जिस पॉट में मिट्टी कम दिख रहा है सभी में मैं मिट्टी डाल रही हूँ, क्योंकि रूट भी दिख रहा था दोस्तों, और मिट्टी का अभाव होने के कारण मैं मिट्टी नहीं डाल पाई थी। अब मैं मिट्टी अच्छी तरह से डाल रही हूँ तो हमारे प्लांट सभी बहुत अच्छे हो जाएंगे। अभी बहुत अच्छा समय भी है इन सभी का केयर करने का। अब अच्छे तरह से धूप भी होने लग गया है, तो हमारे प्लांट भी अब बहुत जल्द बहुत अच्छे हो जाएंगे और सभी में फ्रूटिंग भी होने लग जाएगा दोस्तों। तो देखिए बहुत ज़्यादा ठंड होने के कारण इसके पत्ते भी पीले हो गए हैं और सभी में हल्का फुल्का फंगस का भी अटैक हो रहा है, काला काला इसमें निशान जैसे हो रहा है। तो जो भी मुझे वैसा पत्ता दिख रहा है सभी को मैं रिमूव कर दे रही हूँ। सबसे अच्छा उपाय यही होता है। कोई फंगिसाइड वगैरह अभी स्प्रे कर नहीं की हूँ मैं, तो मैं सभी लीफ को ही हटा दी हूँ। इस तरह से हटा देने से हमारा जो भी इसमें फंगस वगैरह का अटैक है, चाहे किसी भी तरह का कीड़ा का अटैक होगा, वो बहुत कम हो जाएगा। फिर गार्डन में अभी बहुत सारा काम बाकी होता है दोस्तों। अभी मुझे ऑफिस में भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो घर आते आते ही लेट हो जाती हूँ। चाहती हूँ कि बहुत जल्द अपने गार्डन का सभी काम को ख़त्म कर लूँ। अभी कटाई छटाई करने का भी बहुत अच्छा अवसर है और हमारे प्लांट का केयर करने का अभी बहुत अच्छा टाइम है। तो मुझे टाइम का थोड़ा सा अभाव हो जाता है, फिर भी मैं जब भी टाइम मिलता है मैं अपने गार्डन में आती हूँ और काम शुरू कर देती हूँ। तो देखिए जो प्लांट मुझे अब पुराना लग रहा है उन सभी प्लांट को मैं निकाल रही हूँ। इसका रूट देखिए कितना बड़ा बड़ा हो गया है। तो बैगन का प्लांट आप टीने वाले पॉट में भी लगा सकते हैं और बहुत अच्छी तरह से इसमें फ्लावरिंग करता है दोस्तों। तो देखिए सभी प्लांट जो हमारे पुराने हैं सभी को हटा दी और मिट्टी की गुड़ाई कर रही हूँ। इसमें नीचे नीचे तक रूट भी चला गया है।
बहुत हल्का मिट्टी है तो इस प्लांट को, रूट को इसमें फैलने में थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होता है और हमारा प्लांट बहुत अच्छा रहता है दोस्तों। तो देखिए अब मैं इसमें से प्लांट निकाल रही हूँ और देखिए तीन दिन में भी हमारा प्लांट ख़राब नहीं हुआ है दोस्तों, बहुत अच्छा है प्लांट। थोड़ा सा अब ठंड के कारण ऐसे हो गया, लेकिन प्लांट एकदम ठीक है। तो मैं आपको रिपोर्ट करके बता रही हूँ और इस तरह से जिस तरह से मैं रिपोर्ट करती हूँ आप भी करेंगे तो प्लांट आपके हंड्रेड परसेंट लग जाएंगे। और जब मेरा प्लांट अच्छे से लग जाएगा फिर मैं आपके साथ शेयर भी करूंगी दोस्तों। तो देखिए हल्दी का मैं यूज करती हूँ प्लांट लगाते समय, मैं हल्दी इसमें रखी हूँ और हल्दी में मैं थोड़ा सा पानी मिक्स करूँगी और जहाँ पे मैं रिपोर्ट करूँगी प्लांट में भी मैं हल्दी लगाऊँगी और पॉट में भी मैं हल्दी ही डालूँगी पानी की जगह दोस्तों। तो देखिए पानी में हल्दी को घोल दिया और इस जो प्लांट मैं रिपोर्ट करूँगी अब उसे दो जगह मैं इसमें रिपोर्ट करूँगी, दो प्लांट। तो इस तरह से आपको मिट्टी को हटा देना है। होल बनाने वाले से होल बनाइए या इस तरह से मैं खुरपी से मिट्टी को हटा दी हूँ और देखिए प्लांट के रूट को मैं हल्दी में डिप की हूँ और इस तरह से लगाई हूँ। आप भी इस इसी तरह से लगाइए कोई भी प्लांट तो आपके प्लांट बहुत अच्छे से लग जाते हैं। मुझे हल्दी पे बहुत ज़्यादा विश्वास होता है और मैं लगाती हूँ तो हमारे सभी प्लांट बहुत अच्छे से लग जाते हैं दोस्तों। तो देखिए इस तरह से मैं सभी प्लांट को लगाती हूँ। तो मैं प्लांट दो प्लांट इसमें लगाई हूँ। टीना वाला पॉट बड़ा होता है, इसमें मिट्टी भी ज़्यादा होता है तो प्लांट बहुत अच्छे से इसमें लग जाता है और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होता है। देखिए दो प्लांट मैं पहले भी लगाई थी तो लगाने के बाद भी मैं हल्दी का ही यूज की हूँ, पानी नहीं डाली हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं दूसरा पॉट भी खाली की हूँ पुराना प्लांट को हटा करके और इसकी मिट्टी को अच्छी तरह से आपको सेट कर लेना है। इस तरह से आप सेट करेंगे तो आप जो प्लांट लगाएंगे उसके रूट बहुत अच्छी तरह से इसमें सेट हो जाएंगे दोस्तों। तो देखिए होल बनाया, होल बनाने के बाद फिर मैं हल्दी में डिप कर रही हूँ और प्लांट को होल में लगा रही हूँ। इस तरह से लगा दीजिए और फिर जब आप पानी का इस्तेमाल, सादा पानी का इसमें कम कीजिए दोस्तों। अभी ठंड है तो बहुत ज़्यादा पानी की भी आवश्यकता नहीं है। तो मैं इसमें यहाँ पे दो प्लांट लगा रही हूँ और एक साथ मैं यहाँ पे दो प्लांट लगाई हूँ। एक जगह मैं एक ही लगाई थी तो इस तरह से लगा करके मैं सभी पॉट में प्लांट लगा दी दोस्तों। और इसी तरह आप भी प्लांट लगाइए तो आपके प्लांट सभी बहुत अच्छे से लग जाते हैं। देखिए हमने सभी प्लांट को लगा दिया दोस्तों। फिर मैं आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूँगी। बाय बाय।